हेलो गाइज, मैं हूं हरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अपना कोचिंग सेंटर। एक बार तहे दिल के साथ स्वागत करता हूं आप सभी का। और जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, इस सेशन के माध्यम से आप लोगों को LUCENT GK सामान्य ज्ञान का क्विज टेस्ट करवाया जाता है गाइज, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होते हैं। और हाल में दो मई से आप लोग का, यानी कल से आप लोग का एमटीएस का एग्जाम स्टार्ट हो चुका है गाइज। और जितने भी आप लोग क्विज टेस्ट लगाए होंगे उनसे सवाल एकदम भिड़ रहे हैं गाइज, इसीलिए इस सेशन को मत छोड़िएगा, क्विज टेस्ट जरूर लगाइएगा। दस मिनट में आप लोग को टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवा दिया जाता है गाइज। इसमें से आप लोग का अभी हाल में ही पूछा गया था, चौथ के बारे में पूछा गया था गाइज, जो कि मैं आप लोग को क्विज टेस्ट के माध्यम से करवा चुका हूँ। इस क्वेश्चन का प्रैक्टिस जरूर आप लोग देख लीजिएगा। चौथ का मतलब बत-, बताना था कि क्या होता है। चलिए, और ये हमारे होंगे गणपति बप्पा, इनका नाम लेते हुए शुभारंभ करते हैं आज का हमारा सेशन। आप सभी को तहे दिल के साथ राधे राधे। और आज का हमारा मोटिवेशनल थॉट है गाइस, जो जो कि आप लोगों को हमेशा मोटिवेट करके रखेगी गाइस। और आज का हमारा मोटिवेशनल कोट है, सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना, जो भी हो मन में वह सपने मत तोड़ना, कदम कदम पर मु-, मिलेगी मुश्किलें आपको, बस सितारे चुनने के लिए ज़मीन मत छोड़ना। देखिए गाइज, अगर आपकी मंजिल रास्ते, उम, आपकी मंजिल जो है सामने है तो बस रास्ता मत मोड़िएगा, है ना। आपके सपने जो भी है आपके मन में उसको तोड़िएगा मत। कदम कदम पर मुश्किलें आएगी ही आएगी, लेकिन याद रखिएगा, अ, सितारे चुनने के लिए ज़मीन मत मत छोड़ना। इसका मतलब है कि गाइज कि आप अपने सपने को पूरा करने के लिए ज़मीन मत छोड़िएगा, ज़मीन से जुड़े रहिएगा तो कभी आपको धोखा नहीं मिलेगा, याद रखिएगा। इसका मतलब यही था। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये सेशन। मुगलों एवं मराठों के बीच हुई सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी की संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य को मैग्ना कार्टा कहा है। यह संधि बालाजी विश्वनाथ एवं सैयद बंधुओं ने किसके नाम पर की? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा। मराठा छत्रपति मराठा छत्रपति शाहू एवं मुगल बादशाह रफ़ी उद राजत इसके नाम पर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है गाइज, बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा Tarabai. Next question, question number three.
थर्ड का भोग किया और जिसके बाद मराठा छत्रपति नाम से नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा साहू प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, यही समय है जब हम विदेशियों यानी कि मुगलों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सूख रहे पुराने वृक्ष के तने पर आघात करेंगे तो उसकी शाखाएं अपने आप ही गिर जाएगी। यह किसका कथन है गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा बाजीराव प्रथम का। Next question, question number five है गाइज, किसे लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा बाजीराव प्रथम को। Next question, question number six है दोस्तों, बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा बाजीराव प्रथम। Next question, question number seven है दोस्तों, किस पेशवा ने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सैंतीस मालवा की सूबेदारी पेशवा के नाम करने के लिए विवश किया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा बाजीराव प्रथम। Next question, question number eight है दोस्तों, किसके समय में मराठा शक्ति अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा बालाजी बाजीराव के समय में। Next question, question number nine है गाइज, पेशवा बाजीराव एवं छत्रपति राम राजा के बीच हुए संगोला संधि जो कि 1750 ईस्वी में हुई के संबंध में क्या सत्य है? चार ऑप्शन आप लोगों के बीच है गाइज, सही आंसर कमेंट कीजिए। बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct, नहीं guys, option number D is the correct answer हो जाएगा, उपयुक्त सभी, याद रखिएगा ऑप्शन सी नहीं होगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा, option D is the correct answer हो जाएगा। यह संधि पुनः सम्मेलन में सभी प्रमुख मराठा सरदारों की उपस्थिति में किया गया था छत्रपति राम राजा द्वारा संगोला संधि नामक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के कारण यह संगोला संधि का कहलाया। और तीसरा, केंद्रीय सरकार का पूरा दफ्तर सतारा से पूना कर दिया गया एवं पेशवा राज्य का सर्वे सर्वा बन गया। ये सभी आपका सत्य है जो कि आपके इस क्वेश्चन में कहा गया था, इसलिए option D is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है गाइस, किस मराठा सरदार ने पूर्व में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में सत्रह सौ इकतालीस से इक्यावन ईस्वी के बीच मराठा शक्ति का प्रसार किया और बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां को संधि करने पर विवश किया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, Raghuji Bhonsle. Next question, question number eleven, किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अंठावन उनसठ में पंजाब विजय किया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number B is the correct answer हो जाएगा, Raghunath Rao. Next question, question number twelve है गाइस, किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का चेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवान ए आम की छत से चांदी निकलवा ली? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, Sadashiv Rao Bhau. Next question, question number thirteen है गाइस, दो मोती जल में घुल गए, सोने की सत्ताईस मोहरें खो गई, चांदी और तांबे की जो हानि हुई उसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता, यह किससे संबंधित है गाइस? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना के विनाश से। Next question, question number fourteen है गाइस, पानीपत के तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार कौन थे गाइस? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, विश्वास राव एवं Sadashiv Rao Bhau. Next question, question number fifteen है दोस्तों, किस इतिहासकार ने कहा पानीपत का तृतीय युद्ध एक, एक निर्णायक युद्ध था, मराठा सेना की मुकुटमणि वहीं गिर गई थी और इस युद्ध के पश्चात मराठों के अखिल भारतीय साम्राज्य के स्वप्न नष्ट हो गए? बताइए गाइज इसका सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइज, ये option number A is the correct answer हो जाएगा। किसने कहा था? जदुनाथ सरकार, ये एक इतिहासकार थे, उन्होंने कहा था guys. Next question, question number sixteen है, शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया?
बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा बाजीराव प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 है दोस्तों, किस मराठा पेशवा को मैकिया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है, option number A is the correct answer हो जाएगा गाइज, नाना फडणवीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है दोस्तों, निम्न में किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा, Sadashiv Rao Bhau. Next question, question number 19 है दोस्तों, वर्ष 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनर्स्थापित करने वाला मराठा सरदार कौन था? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number A is the correct answer हो जाएगा, Mahadaji Scindia. Next question, question number 20 है दोस्तों, किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? Guys, option number B is the correct answer हो जाएगा, माधवराव को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है दोस्तों, किस पेशवा के आबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई नाम की 12 सदस्यों की एक परिषद करती थी? आबोध का मतलब है बच्चा। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा, Madhavrao Narayan. Next question, question number 22 है, किसके शासनकाल में प्रथम मराठा? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा, माधवराव नारायण के समय में। Next question, question number 23, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय मराठा पेशवा कौन था गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number C is the correct answer हो जाएगा, बाजीराव द्वितीय। क्वेश्चन नंबर 24 है, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा, बाजीराव द्वितीय। Next question, question number 25 है दोस्तों।
बिल्कुल करेक्ट आंसर है guys, option number D is the correct answer हो जाएगा, कानपुर की संधि। तो ये हुए आज के हमारे टॉप 25 क्वेश्चन गाइज। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से फीडबैक जरूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी को भी ऑन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल चलता है, जरूर जुड़ जाइएगा वहाँ भी। और सेशन को पूरा देखने के लिए आप लोगों को तहे दिल के साथ शुक्रिया फिर से एक बार करता हूँ। और सेशन लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों के बीच में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।